नमस्कार दोस्तों, first of all let me clear कि ये जो वीडियो है वो आपके एकेडमिक पर्पस से या फिर एग्जामिनेशन पर्पस से नहीं है। इट इज़ जस्ट because कि इतना ज़्यादा ये ट्रेंडिंग चल रहा है और बहुत से लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। बहुत लंबे समय से आप यहाँ पर johnny depp और amber heard के बारे में सुन रहे होंगे। ये दोनों पति पत्नी थे, इन्होंने शादी की थी, उसके बाद से बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आया था इनके रिलेशनशिप में। तो ये पूरा मामला है क्या, फाइनली क्या हुआ है कि कल यूएस के अंदर वर्जीनिया के एक कोर्ट ने फैसला सुनाया है जिसके अंदर johnny depp इस केस को जीत चुके हैं और amber heard जो कि इनकी एक्स वाइफ हैं उनको 15 मिलियन डॉलर डैमेजेस में पे करने होंगे। ये आप देख सकते हो, jury rules Amber Heard defamed Johnny Depp. तो ये एग्जैक्टली है क्या, बहुत ही शॉर्ट में और क्रिस्प में आपको जो पूरा स्टोरी है इसके बारे में मैं आपको बता दूंगा इस वीडियो के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा अगर आप कोई भी कोर्स लेते हैं, exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं studyiq पर, तो आप यूज करिए हमारा कोड अंकित फोर्टी। हमारे ऐप और वेबसाइट पर जाइए, डायरेक्टली आपको डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा एमसीक्यूज अगर आप अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हुआ क्या है। देखो यहां पर फाइनली जो भी केस चला है उसमें यहां पर फैसला यह सुनाया गया है कि amber heard ने johnny depp को डिफेम करने की कोशिश की है, मतलब बदनाम करने की कोशिश की है। अब जाहिर सी बात है johnny depp आपको पता है बहुत ही ज्यादा पॉपुलर एक्टर हैं, amber heard भी हैं, लेकिन johnny depp कुछ ज्यादा ही पॉपुलर हैं। उनकी बहुत ही कई सारी फेमस मूवीज जैसे कि पायरेट्स ऑफ the Caribbean आपने सुना होगा, तो कई सारी मूवीज उन्होंने किया है। तो फैसला यह सुनाया गया है कोर्ट के द्वारा कि amber heard ने बदनाम करने की कोशिश की johnny depp को, और इसीलिए amber heard को 15 मिलियन डॉलर का डैमेजेस पे करना होगा। तो amber heard को 15 मिलियन डॉलर देने होंगे johnny depp को। और इसके अलावा मैं आपको यह भी बताऊं तो पिछले डेढ़ महीने से आप बार बार न्यूज में इसलिए पूरी खबर चल रहे थे कि ये जो फैसला सुनाया गया कल, उसको लेकर पूरा ट्रायल चल रहा था। आपने देखा होगा ना, कोई भी केस होता है उसका ट्रायल चलता है, तो पिछले डेढ़ महीने से यहां पर ट्रायल चल रहा था। इनफैक्ट लाइव टेस्टिमोनी हो रही थी, जो johnny depp है वो अपनी तरफ से बयान दे रहे थे, amber heard अपनी तरफ से बयान दे रही थी, तो सोशल मीडिया से लेकर हर जगह लोग यहां पर इसकी चर्चा करने लगे। तो यहां पर ये 15 मिलियन डॉलर क्यों? क्योंकि मैं आपको बताऊं तो जो johnny depp हैं उन्होंने एक केस फाइल किया था। johnny depp ने अपनी तरफ से केस फाइल किया और यह कहा कि जो amber heard हैं उन्होंने यहां पर डिफेम करने की कोशिश की है। तो आपने देखा होगा देश के अंदर भी जब एक पर्सन दूसरे पर्सन की पॉपुलैरिटी को डिफेम करने की कोशिश करता है तो एक defamation केस डाल दिया जाता है। तो उसी के तहत यहां पर johnny depp ने defamation केस डाला था amber heard पर। कितने का केस डाला था? 50 मिलियन डॉलर का, 50 मिलियन डॉलर का कंपनसेशन चाहिए था, लेकिन एक्चुअल में कितना अवार्ड किया गया है? 15 मिलियन डॉलर। ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो एक तरफ जो johnny depp है वो 15 मिलियन डॉलर का, 50 मिलियन डॉलर का केस डाल रहे थे, उसकी तरफ उल्टा जो amber heard है उन्होंने भी 100 मिलियन डॉलर का जो केस है वो johnny depp पर कर दिया था। तो ये पूरा एक्विजिशन चल रहा था, मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। बेसिकली क्या है कि जो amber heard हैं उनका ये कहना था कि जो johnny depp हैं वो बार-बार उनको डोमेस्टिक वायलेंस करते हैं, मारते पीटते थे जब भी उनका रिलेशनशिप था, जब भी वो हस्बैंड वाइफ थे। और दूसरी तरफ जो johnny depp हैं उनका कहना है कि मैंने ऐसा कभी कुछ नहीं किया, उल्टा जो amber heard है वो उनको मारने पीटने की कोशिश करते थे। तो ये एक्विजिशंस हैं। तो एलिगेशंस के बारे में थोड़ा सा यहां पर मैं आपको बता देता हूं। देखिए, थोड़ा जो johnny depp और amber heard इनका जो रिलेशनशिप है वो आप कह सकते हो करीब 2011 के बाद से धीरे धीरे उन्होंने डेट करना स्टार्ट किया। वो दोनों 2011 में एक मूवी फिल्म कर रहे थे द रम डायरी, उसमें वो आपस में एक साथ मिले। फाइनली जाकर 2015 में, फरवरी 2015 में उन्होंने शादी कर ली। और ये शादी कितने महीने तक चली? मुश्किल से 15 महीने तक, जस्ट 15 महीने तक उनकी शादी चली। और फाइनली 2016 में यहां पर amber heard ने डाइवोर्स फाइल कर दिया johnny depp के खिलाफ जो है, और डाइवोर्स वो हो गए। और एक प्रकार से आगे चलकर दोनों के द्वारा धीरे धीरे जो एक्विजिशंस लगाए गए, इसीलिए ये पूरा केस आगे चलकर बनता है। जैसे कि एलिगेशंस मैं आपको थोड़ा बहुत बताता हूं, इसको आइडिया लग जाएगा। मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूं, लेकिन कुछ कुछ चीजें बता दे रहा हूं ताकि आपको पूरा समझ में आ जाए। देखो, एक इंसिडेंट में यहां पर amber heard ने यह कहा कि किस प्रकार से जो johnny depp है उनको 3 दिन तक हॉस्टेज सिचुएशन बनाकर रखे थे। हॉस्टेज मतलब उनको बंधक बनाकर रखे, कैदी बनाकर रखे ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया में जब जो पायरेट्स ऑफ कैरेबियन जो लेटेस्ट मूवी आने वाली थी उसमें यहां पर शूटिंग चल रही थी, और उसी में यहां पर जो johnny depp हैं उन्होंने उसको हॉस्टेज बना के रखा था amber heard को। और जो johnny depp हैं उन्होंने इसके खिलाफ ये बोला कि ये सारे क्लेम जो किए जा रहे हैं वो बिल्कुल भी गलत है। इनफैक्ट johnny depp ने यह कहा कि 2 वोडका बॉटल जो है वो amber heard ने johnny depp के ऊपर फेंका, जिसकी वजह से उनके जो फिंगर्स हैं वो इंजर्ड हो गए थे, उसमें से खून बहने लग गया था। तो ये सारे आरोप प्रत्यारोप आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा, दोनों की तरफ से लगाया जा रहा है। आगे चलकर 2016 में भी यहां पर amber heard ने johnny depp के खिलाफ यहां पर जो है आरोप लगाया और ये कहा कि लॉस एंजलिस अपार्टमेंट में जो है उनको जो है मारा गया amber heard को। लेकिन आगे चलकर पुलिस के द्वारा ये बोला गया कि हमें ऐसा कोई एविडेंस जो है वो सामने नहीं आया है। फिर होता क्या है कि 2016 में ही यहां पर amber heard जो है वो अपने एलिगेशंस को विड्रॉ कर लेती हैं और 7 मिलियन डॉलर का जो डाइवोर्स सेटलमेंट है वो दोनों के द्वारा कर लिया जाता है। डाइवोर्स सेटलमेंट मतलब कि जो johnny depp है वो 7 मिलियन डॉलर यहां पर amber heard को पे करेंगे। और दोनों के द्वारा ज्वाइंट स्टेटमेंट इशू किया जाता है उस समय 2016 में कि दोनों का जो रिलेशनशिप था वो काफी ज्यादा वॉलेटाइल था। उन्होंने स्टेटमेंट जारी किया और इस बात को माना कि हमारा जो रिलेशनशिप है वो वॉलेटाइल था और हम दोनों का कोई इंटेंशन नहीं था कि दोनों एक दूसरे को फिजिकली हार्म करें या फिर इमोशनली हार्म करें। इनफैक्ट उस समय यहां पर दोनों के द्वारा एक एग्रीमेंट भी किया गया था कि दोनों एक दूसरे के खिलाफ कुछ नहीं बोलेंगे पब्लिक में इस चीज को लेकर। और इसीलिए एक प्रकार से ऐसा लग रहा था कि 2016।
में यहाँ पर जो पूरा मामला है वो सलट जाएगा। और इनफैक्ट यहाँ पर amber heard का ये कहना था कि जो मुझे कंपनसेशन मिलने वाला है, जो सेटलमेंट मिल रहा था सेवन मिलियन डॉलर का, वो मैं यहाँ पर चैरिटी में दे दूंगी। तो ये सब कुछ 2016 में हो रहा था, लेकिन पूरा मामला इतना ज्यादा क्यों गहरा गया वो आगे चलकर 2018 में, क्योंकि 2018 में amber heard ने वॉशिंगटन पोस्ट में एक आर्टिकल लिख दिया और इसी को लेकर आप कह सकते हो आगे चलकर धीरे-धीरे जो पूरा मामला है वो काफी ज्यादा गंभीर हो गया। 2018 में यहां पर एक प्रकार से जो आर्टिकल लिखा गया था amber heard के द्वारा, उसमें उन्होंने डोमेस्टिक अब्यूज का आरोप लगा दिया एक प्रकार से। ध्यान रखिएगा, इस आर्टिकल के अंदर johnny depp का डायरेक्टली नाम नहीं लिया गया, लेकिन johnny depp के जो लॉयर हैं उन्होंने साफ तौर पर कोर्ट में यही कहा है कि भले ही नाम नहीं लिया गया उस आर्टिकल के अंदर, लेकिन डायरेक्टली जो इशारा था वो johnny depp के ही ऊपर था। तो एक प्रकार से johnny depp को बदनाम करने की, डिफेम करने की यहां पर इस आर्टिकल के माध्यम से कोशिश की गई है। तो ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी को लेकर आप कह सकते हो जो पूरा केस है वो चला है। इनफैक्ट 2018 में यहां पर एक और केस सामने आया, वो ये था कि जो लंदन के अंदर ब्रिटिश टैबलॉइड है एक नाम से द सन, जो मैगजीन होती है द सन है, उन सन के अंदर एक एग्जीक्यूटिव एडिटर डैन वुटॉन, उन्होंने यहां पर एक आर्टिकल लिखा था। देखो इस आर्टिकल के अंदर यहां पर उन्होंने सवाल उठाया johnny depp के खिलाफ, क्योंकि आप समझो एक तरफ जो amber heard है वो वॉशिंगटन पोस्ट के अंदर लिख रही हैं कि मेरे ऊपर डोमेस्टिक अब्यूज किया गया। अब जाहिर सी बात है, सबको पता है कि यहां पर डोमेस्टिक अब्यूज का जो आरोप है वो johnny depp के खिलाफ लगा रही हैं इस आर्टिकल के अंदर। और इसी का आधार बनाते हुए यहां पर जो ये वाला ब्रिटेन का मैगजीन है द सन, उन्होंने यहां पर एक आर्टिकल लिख दिया और ये कहा कि कैसे जो जेके रॉलिंग है वो, वो कास्ट कर सकते हैं johnny depp को, क्योंकि johnny depp एक प्रकार से वाइफ बीटर हैं। तो यहां पर इस आर्ट, इस आर्टिकल के अंदर भी johnny depp के ऊपर आरोप लगाया गया कि वो वाइफ बीटर हैं, वाइफ को मारते पीटते हैं। और इसीलिए आगे चलकर 2020 में johnny depp ने इस, इस मैगजीन के खिलाफ भी केस डाल दिया लंदन में, लंदन के एक हाई कोर्ट में। लेकिन ये जो केस है वो हार जाते हैं। इनफैक्ट जज के द्वारा ये बोला गया कि यहां पर सब्सटैंशियली ट्रू हो सकता है, मतलब कि ये जो टेब्लॉइड के अंदर लिखा हुआ है, इस मैगजीन के अंदर लिखा हुआ है johnny depp के खिलाफ, वो हो सकता है ट्रू हो। तो देखो मामला यह है ना कि यहां पर कोर्ट में अभी तक वो हारते आए हैं, johnny depp जो है वो कोर्ट के अंदर केस हार गए। और कई लोगों का ये भी कहना था कि देखो जो भी है johnny depp के खिलाफ जो भी कुछ हो रहा है वो सही नहीं हो रहा है, बहुत लोग का ऐसा मानना था। उनका कहना था कि अभी तक कोई सबूत ऐसा नहीं मिला है johnny depp के खिलाफ कि वो वाइफ को मारते होंगे, डोमेस्टिक अब्यूज करते होंगे। तो ये सारी चीजें चल रही थी। फिर आगे चलकर फाइनली ये वाला जो केस है वो यूएस के अंदर डाला गया। आप समझो, मैंने आपको बोला था कि जो आर्टिकल लिखा था 2018 में amber heard के द्वारा तो ये आर्टिकल किसमें लिखा गया था? वॉशिंगटन पोस्ट में। अब क्या है, वॉशिंगटन पोस्ट जो प्रिंट होता है वो वर्जीनिया में होता है और इसी की वजह से johnny depp ने जो amber heard है उनके खिलाफ केस कहां पर डाला? वर्जीनिया में डाला। तो इसीलिए पूरा जो केस है वो वर्जीनिया के अंदर चला है। तो फाइनली यहां पर ट्रायल चला था, पिछले डेढ़ महीने से इसी आर्टिकल को लेकर ट्रायल चला था और johnny depp बेसिकली यही केस डाले थे amber heard के खिलाफ कि उन्होंने यहां पर गलत गलत आरोप लगाए हैं इस आर्टिकल के अंदर johnny depp के खिलाफ और johnny depp को बदनाम करने की कोशिश की है। लेकिन जो amber heard हैं, उनके जो वकील हैं, उन्होंने ये कहा कि amber heard के द्वारा जो भी कुछ कहा गया है आर्टिकल के अंदर वो फ्री स्पीच के अंदर आता है। यूएस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो फर्स्ट अमेंडमेंट है उसके उसके अंदर जो फ्री स्पीच की बात कही गई है तो उसके अंदर में आता है, इसलिए amber heard को कुछ कंपनसेशन नहीं देना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ जैसा कि मैं आपको बोल रहा हूं, johnny depp ने यह बोला, आरोप लगाया कि क्योंकि ये जो आर्टिकल लिखा गया उसकी वजह से उनको बहुत नुकसान हुआ है। जैसे कि पायरेट्स जो मूवी है उसको होल्ड पर डाल दिया गया। इनफैक्ट जो एक हैरी पॉटर के स्पिन ऑफ जो एक मूवी आ रही थी that is fantastic beast beast, उसके अंदर johnny depp को रिप्लेस कर दिया गया था। तो ये जो भी कुछ हुआ है इसकी वजह से johnny depp को बहुत नुकसान हुआ है। एक प्रकार से जो उनका पूरा कैरियर है उसको खत्म करने की कोशिश की गई है amber heard के द्वारा, इसीलिए 50 मिलियन डॉलर का कंपनसेशन मिलना चाहिए johnny depp को, ऐसा उन्होंने केस फाइल किया था। लेकिन जैसा मैंने बताया फाइनली ये केस जो है कल खत्म हुआ है और इसके अंदर johnny depp ये केस जीते हैं, जिसके तहत 15 मिलियन डॉलर यहां पर amber heard जो है वो पे करेंगी johnny depp को। तो यही सब कुछ है। आई डोंट थिंक कि इससे ज्यादा आपको कुछ ऐसा जानने की जरूरत है अनटिल अनलेस आप बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड होते होंगे इसके अंदर। जस्ट बिकॉज जैसे मैंने बताया कि ये इतना ज्यादा ट्रेंडिंग में था, न्यूज में था, आई होप कि बहुत शॉर्ट में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कर लेते हैं। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो वेलफेयर स्टेट का जो आइडिया है वो कहां पर एनश्राइंड है, कहां पर इसके बारे में चर्चा है, बेसिकली आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको जो पता ही है मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया किसी भी exam की अगर आप तैयारी करो, use this code Ankit forty on our app और या फिर वेबसाइट, वहां पर आपको डायरेक्टली जो डिस्काउंट है मैक्सिमम डिस्काउंट वो मिल जाएगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.